Hello everyone, myself Manisha, welcome to MLT Education Point. MCQ का हमारा फर्स्ट वीडियो जो है वो बन चुका है और ये हमारा सेकंड वीडियो है, सेकंड सेशन। इसमें हम कुछ एमसीक्यू के बारे में और डिस्कस करेंगे। एमसीक्यू जो है वो आपके केवल प्रैक्टिस के लिए है, बाकी तो आपको थ्योरी पढ़नी ही है। तो आगे बात करते हैं हम एमसीक्यू के बारे में। तो फर्स्ट एमसीक्यू है kidney function test is. Kidney function test इसमें से कौन सा है? तो इसका हमारा राइट ऑप्शन है सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स। सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स हमारा राइट ऑप्शन है। बाकी जो एल्बुमिन है, ठीक है, एक मिनट, ये जैसे एल्बुमिन है, बिलीरुबिन है, ओटी है, ये सब हमारे लीवर फंक्शन टेस्ट में आता है। किसमें आता है? लीवर फंक्शन टेस्ट में। किडनी फंक्शन टेस्ट को हम रीनल फंक्शन टेस्ट भी कहते हैं, क्योंकि हम किडनी को रीनल भी कहते हैं, इसलिए इसे रीनल फंक्शन टेस्ट भी कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा platelet are stored at temperature. Platelet को हम कौन से टेम्परेचर पर स्टोर करते हैं, तो इसका टेम्परेचर कौन सा होता है? तो इसको हम जनरली 22 टू 24 डिग्री सेल्सियस पर स्टोर करते हैं। तो हमारा राइट ऑप्शन ऑप्शन हुआ 4। नेक्स्ट हमारा है एक्सपेंड द टर्म एलाइजा। ठीक है, ये बहुत बार एग्जाम में, प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया है, एनएचएम में पूछा गया है, परमानेंट जो हमारी ग्रुप फाइव की एग्ज़ाम थी उसमें भी पूछा गया था। बहुत सारे एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि एलाइजा का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन है वो है enzyme linked immunosorbent assay. Enzyme linked immunosorbent assay. ठीक है, बाकी के जो ऑप्शन है वो सब रॉन्ग है, इसमें राइट ऑप्शन जो है हमारा थर्ड वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट है हमारा एग्जाम्पल ऑफ ग्राम, एक minute, example of for gram negative cocci is. ठीक है, यह भी इम्पोर्टेंट है, ये भी बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है पूछा जाता है। तो आप जितने भी बैक्टीरिया हैं उनका एक चार्ट बना लें, उसमें एक साइड आप जैसे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया लिख सकते हैं, एक साइड ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, ऐसे चार्ट बना के आप इजीली उनको याद कर सकते हो। ठीक है, तो ये जो, तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन जो होगा वो है नाइजेरिया गोनोरिया। बाकी के जो थर्ड ऑप्शन है वो हमारे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हैं, स्टेफाइलोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस, न्यूमोकोकस, जो कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। नेक्स्ट हमारा इसमें है full form of F N A C is. Full form of F N A C is, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। इसका राइट ऑप्शन जो है हमारा फाइन निडल एस्पायरेशन साइटोलॉजी, यानी कि थर्ड वाला ऑप्शन जो है हमारा सही है। बाकी जो fine needle aspiration cyto, fire needle है, ठीक है, फायर नहीं होता है, फाइन निडल एस्पायरेशन केमिस्ट्री भी रॉन्ग है, फाइन नियोप्लास्टिक एस्पायरेशन ये भी रॉन्ग है। तो हमारा राइट ऑप्शन है थर्ड वाला।
नेक्स्ट हमारा है Mantoux test is skin test. Mantoux test is skin test used for screening of. Mantoux test जो है वो किसके लिए लगाया जाता है? तो इसका हमारा राइट ऑप्शन जो है वो है हमारा टीबी। ठीक है, फोर्थ नंबर का ऑप्शन जो है वो सही है। मॉन्टॉक्स टेस्ट जो है जिसे हम ट्यूबरकुलिन सेंसिटिविटी टेस्ट भी कहते हैं, जो कि टीबी के लिए लगाया जाता है। नेक्स्ट हमारा है the site for C S F collection in adult is. The site for C S F collection in adult is, C S F collection करते हैं तो हम उसमें से वर्टिब्रा में से कहाँ से सी एफ का सी एस एफ का कलेक्शन करते हैं। जैसे हमारी थर्टी थ्री वर्टिब्रा होती है उसमें से एल थ्री लंबर वर्टिब्रा जो होती है, ठीक है, तो हमारा इसमें राइट ऑप्शन है वो L three and L four. ठीक है, इसके बीच में से हम इसका कलेक्शन करते हैं तो राइट ऑप्शन हमारा फोर्थ वाला हुआ। ठीक है, बाकी के जो है वो रॉन्ग है। लंबर वर्टिब्रा जो होती है हमारी, जहाँ से हम सी एस एफ का कलेक्शन करते हैं। नेक्स्ट है हमारा इज़ एन ऑस्ट्रेलिया एंटीजन. इसमें से कौन सा है जो ऑस्ट्रेलिया एंटीजन है? इसका राइट ऑप्शन है हमारा H B S A G. H B S A G third वाला राइट सही है, यानी कि हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन जो कि एक ऑस्ट्रेलिया एंटीजन है। हेपेटाइटिस बी वायरस आपने सुना ही होगा, जिसके सरफेस पे एंटीजन प्रेजेंट होता है, जिसे हम एच बी एस जी यानी कि हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन कहते हैं। यह ऑस्ट्रेलिया एंटीजन जो है वो अमेरिका में अमेरिका में जो रिसर्च फिजिशियन थे ब्लमबर्ग, उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के एक पर्सन से के सीरम से इसको सेपरेट किया था, तब से इसको ऑस्ट्रेलिया एंटीजन के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट हमारा है de alcoholisation means. De alcoholisation means होता है, ये हमारा हिस्टोपैथोलॉजी का एक पॉइंट है। डी अल्कोहलाइजेशन यानी कि जो टिश्यू प्रोसेसिंग होती है हिस्टोपैथोलॉजी में, उसमें जो प्रोसेस होती है जिसमें हमारी जैसे कि ये डिहाइड्रेशन जो हमारी प्रोसेस होती है, इसमें पहले मैं आपको जो करेक्ट आंसर है वो बता देती हूँ। डी अल्कोहलाइजेशन मीन्स मतलब होता है कि क्लियरिंग, तो इसमें हमारा थर्ड वाला ऑप्शन जो है वो सही है। इसमें हम डिहाइड्रेशन करते हैं, यानी कि टिश्यू से वाटर को रिमूव करने के लिए हम डिहाइड्रेशन करते हैं, जिसके हमें के लिए हम अल्कोहल यूज़ करते हैं। ठीक है, उसके बाद में उस अल्कोहल को रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, डी अल्कोहलाइजेशन। डी मतलब कि हटाना और अल्कोहलाइजेशन यानी कि अल्कोहल को रिमूव करना टिश्यू से, तो उसे हम क्या कहते हैं, क्लियरिंग भी कहते हैं। तो ये जो डिहाइड्रेशन करते हैं हम, यानी कि वाटर को रिमूव करते हैं, उसके लिए हम अल्कोहल यूज़ करते हैं। फिर उस अल्कोहल को रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, डी अल्कोहलाइजेशन, जिसे हम क्लियरिंग क्लियरिंग कहते हैं। उसके बाद की जो प्रोसेस रहती है उसके बाद हम इम्प्रेजनेशन करते हैं, एम्बेडिंग करते हैं, ये टिश्यू प्रोसेसिंग में आता है। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके बारे में आप डिटेल में थ्योरी पढ़ना।
इसमें से एक क्वेश्चन जो है वो एमसीक्यू का बनता ही है हर एग्जाम में। नेक्स्ट हमारा है complete suppression of urine is known as, या यूँ भी कह सकते हैं absence of urine formation is known as. ठीक है, तो absence of urine formation is known as, इसका राइट आंसर है एन यूरिया। ठीक है, एन यूरिया यानी कि जब यूरिन का फॉर्मेशन होना ही बंद हो जाता है, ठीक है, यानी कि उसकी वॉल्यूम जो होती है वो एब्सेंट हो जाती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, एन यूरिया। ओलिगो ओलिगो यूरिया यानी कि उसकी वॉल्यूम जो है वो लेस देन 200 ml हो जाती है। उसकी नॉर्मल वैल्यू एडल्ट की बात करें तो इसमें यानी कि 600 से 2500 के लगभग या के लगभग इसकी नॉर्मल वैल्यू होती है। ठीक है, जिसमें ओलिगोयूरिया में ये 200 ml से भी कम हो जाती है और एन यूरिया में अब्सेंस ऑफ यूरिन फॉर्मेशन। और हाइपोस्टेन यूरिया और हाइपरस्टेन यूरिया मतलब स्पेसिफिक ग्रेविटी, हाइपो मतलब होता है कम और हाइपर मतलब कि होता है ज़्यादा। ठीक है, तो हाइपो यानी कि स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो यूरिन की कम हो जाती है और हाइपर यानी कि ज़्यादा हो जाती है। तो इसका राइट ऑप्शन तो मैंने आपको बता ही दिया है एन यूरिया। नेक्स्ट बात करें हम तो ये हमारे एमसीक्यू का सेशन सेकंड भी कंप्लीट हो चुका है। पढ़े पहले थ्योरी पढ़े, उसके बाद में एमसीक्यू को आप केवल प्रैक्टिस के लिए रखें। Okay, thank you for watching and share with your classmate.